हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? फिर से एक बार स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल में careerbhai में। दोस्तों बात आज कर रहे हैं कि एक Call Center के interview के दौरान पॉसिबली कौन से सवाल पूछे जा सकते हैं आपसे। तो दोस्तों ये सारे सवाल जो है वो हम डिटेल से ज़रूर जानेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों इंतज़ार किस बात का है, चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोस आप देख सकें और आपका फ़ायदा हो सके। साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको किसी स्पेसिफिक फील्ड में interview के दौरान किस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं ये अगर जानना है तो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक कर दीजिए या मेरे चैनल पे चले जाइए, आपको अलग-अलग फील्ड में interview के दौरान किस तरीके के सवाल पूछे जाते हैं इसके ऊपर वीडियोज़ मिल जाएंगे, आप उनको भी देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों <laughs> यहाँ पर Call Center की interview ज़रूर है, लेकिन पहला सवाल हर एक interview में यही आता है, टेल मी अबाउट योरसेल्फ। तो इसका आंसर कैसे करना है इसके लिए मैं अलग से वीडियो बना चुका हूँ, फिर भी यहाँ पर संक्षेप में बता रहा हूँ कि बेसिकली वो लोग ये नहीं जानना चाहते हैं जो कि आपके सीवी में लिखा गया है, बल्कि वो लोग ये जानना चाहते हैं जो कि आपकी सीवी में नहीं है। यानी कि आपके गोल्स क्या हैं, आप इस फील्ड में कैसे आए हुए हैं, आपको इस फील्ड के बारे में क्या इतना ज़्यादा पैशनेट करता है, आप इस फील्ड में जो है वो काम क्यों करना चाहते हैं, ये सारी चीज़ें वो जानना चाहते हैं। साथ ही साथ आपकी हॉबीज़ कैसी रही हैं, इस काम के अलावा आप कहीं पर और काम करते थे क्या, ये सब कुछ वो बेसिकली जानना चाहते हैं। तो एज अ पर्सन आप कैसे हैं ये बेसिकली वो जानना चाहते हैं। अगला सवाल ट्रिकी वाला है और वो सवाल ये है कि आपको क्या लगता है कि एक Call Center कैसा होता है या एक Call Center कैसा होना चाहिए। तो दोस्तों हो सकता है कि आपको दिल से ये नहीं लगता है कि पूरे दिन भर वहाँ पर बैठ करके अलग-अलग लोगों से कॉल पर बातचीत करना ये बहुत बढ़िया आइडिया है, लेकिन फिर भी आपको दिखाना ये होगा कि भाई ये एक ऐसी प्लेस है जहाँ पर एक्सेलेंट कस्टमर सर्विस होती है। हम जिससे भी बात करते हैं उसकी मदद करने की कोशिश करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा उनकी हेल्प हो सके इसके बारे में ध्यान देते हैं, उनको सोल्यूशन देने की कोशिश करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा चेयरफुल रहते हैं और पॉजिटिव रहते हैं, साथ ही साथ पोलाइट भी रहते हैं। भले ही सामने वाला कितना भी चीख रहा हो, चिल्ला रहा हो, फिर भी हम हमारा प्रोफेशनलिज्म नहीं छोड़ते हैं। तो एक काफ़ी प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में लोगों को सोल्यूशन देने की कोशिश की जाती है, उसे कहा जाता है Call Center. ये जवाब आप वहाँ पर दे सकते हैं। अगला सवाल भी काफ़ी कॉमन सा है कि आप हमारे कंपनी के बारे में क्या जानते हैं। तो जाहिर सी बात है आप किसी भी कंपनी में जा रहे हैं interview के लिए तो उस कंपनी के बारे में आप थोड़ा बहुत पढ़ करके जाएंगे, उसके बारे में थोड़ा बहुत जानेंगे पहले ही कि ये कंपनी किस फील्ड में काम कर रही है, ये अगर एक Call Center है तो किस प्रोडक्ट के लिए ये Call Center की सुविधा ऑफ़र कर रहे हैं, कौन से कौन से प्रोडक्ट के कस्टमर्स के लिए ये लोग सपोर्ट ऑफर कर रहे हैं, ये सब कुछ आपको बिफोर हैंड जानना पड़ेगा। इसी के साथ साथ कंपनी के कुछ अपने मोटो भी होते हैं, कुछ स्लोगन्स भी होते हैं, कुछ ऐसे एथिक्स होते हैं जिनको लेकर के वो आगे बढ़ते हैं।
तो उन एथिक्स के बारे में भी अगर आप जानते हैं तो उसको भी आप आपके जवाब में ढाल सकते हैं कि भाई आपके कंपनी के बारे में मुझे ये ये सारी चीज़ें पता है, आप ये ये सारी चीज़ें करते हैं और मुझे ऐसा लगता है कि इस कंपनी में काम करने के लिए मैं बिल्कुल सही हूँ, क्योंकि जिस तरीके के प्रोजेक्ट आप कर रहे हैं उनके अंदर मुझे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है या इसके रिलेटेड काम मैं पहले कर चुका हूँ। अगली बात दोस्तों, एक ट्रिकी क्वेश्चन और आ जाता है, क्योंकि देखिए Call Center में काम करना ये किसी की बहुत बड़ी एम्बिशन हो सकती है, ऐसा एम्प्लॉयर को नहीं लगता है। तो इसकी वजह से वो पूछते हैं कि आप यहाँ पर काम क्यों करना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए कि आपको काफ़ी ज़्यादा नाइट शिफ्ट में भी काम करना पड़ सकता है, दिन भर लोगों से बात करनी है, जो कि लोग नॉट सो पोलाइट या जो भी है वो लोग उतने ज़्यादा पोलाइट नहीं रहते हैं, कई बार रूड हो जाते हैं, बदतमीज़ी से बात करते हैं, फिर भी आपको उनसे बड़े ही विनम्रता से बात करनी होती है। तो इस career के बारे में आपको इतना ज़्यादा कौन सी चीज़ एक्साइट करती है या पैशनेट करती है, आप यहाँ पर क्यों काम करना चाहते हैं? तो आपका सही जवाब इसके लिए ये रहेगा कि एक Call Center में काम करने के लिए कैसे मेरे स्किल्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा रेलेवेंट है और मैं कैसे कस्टमर को ज़्यादा से ज़्यादा खुश देखना चाहता हूँ, उनकी मदद करना चाहता हूँ, ये कैसे मेरे नेचर के अंदर है। या इससे पहले अगर आपने कहीं पर Call Center में काम किया है तो उसका एक्सपीरियंस भी आपको वहाँ पर ज़रूर शेयर करना चाहिए। और ज़्यादातर करके जो लोग एक्सपीरियंस हैं उन्हीं को ये सवाल ज़्यादा पूछा जाता है कि आप हमारे यहाँ पर क्यों काम करना चाहते हैं। तो आप ये बता सकते हैं कि कैसे इसके पहले आ, मेरा हमेशा से ही अप्रोच ये रहा है कि प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व किया जाए, किस तरीके से सामने वाले को एक सोल्यूशन दिया जाए, जिसकी वजह से मेरे स्किल्स यहाँ पर बहुत ज़्यादा काम में आ सकते हैं। मेरे नेगोशिएशन स्किल्स हैं, मेरे कम्युनिकेशन स्किल्स हैं, मेरे इंट्रापर्सनल स्किल्स हैं, जो कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा काम में आ सकते हैं। तो ये आप वहाँ पर ज़रूर बता सकते हैं। इसके अलावा और एक सवाल ये भी पूछा जा सकता है, क्योंकि ये Call Center है तो आपको कस्टमर से बात करनी है, तो आपको ये भी पूछा जाएगा कि एक एक्सेलेंट कस्टमर सर्विस क्या होती है, कैसे आप उसको डिस्क्राइब करेंगे। तो इसका एक ही जवाब है, to go above and beyond expectations. तो जो उन्होंने एक्सपेक्ट किया है उससे कई ज़्यादा अच्छी सर्विस उनको देना, उनको वहीं पर फ़ोन पे सोल्यूशन बताने की कोशिश करना, उनके प्रॉब्लम्स को सुनना, उसके ऊपर प्रोबेबल सॉल्यूशंस देना और ज़्यादा से ज़्यादा तेज़ी से काम करना, ये एक अच्छे कस्टमर सर्विस का जो है वो एक लक्षण हो सकता है। तो ये चीज़ आप वहाँ पर बोल सकते हैं कि जो भी उनका एक्सपेक्टेशन है उससे ज़्यादा बेहतर काम हम करके दिखाएंगे या उससे ज़्यादा बेहतर एक्सपीरियंस हम उन्हें देने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा ये भी पूछा जाएगा कि आप यहाँ पर कितनी सैलरी की एक्सपेक्टेशन लेकर के आए हैं, या सीधे पूछा जा सकता है कि आपकी सैलरी एक्सपेक्टेशन क्या है। तो इसका सीधा-सीधा जवाब जो है वो आपको एक रीज़नेबल अमाउंट बता करके देना है, बहुत ज़्यादा कम ना बताइएगा, इससे सामने वालों को ये लगेगा कि इसको अपने स्किल्स की वैल्यू पता नहीं है, ये अपने आप को आंकना नहीं जानता है, तो वो आपको और नीचे लेके आएगा।
और बहुत ज़्यादा अबाव भी ना चले जाइएगा जिससे कि आप कहीं पर बीच में मीट ना हो सके। अगर आपको बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल लग रहा है तो फिर आप एक चीज़ ये कर सकते हैं कि आप एक रेंज बता सकते हैं कि भैया मैं यहाँ पर जो है वो पंद्रह से पच्चीस हज़ार के बीच में जो है वो सैलरी चाहता हूँ। तो ये रेंज काफ़ी बड़ी है और सामने वाला भी इसके अंदर फिर खेलने में कंफर्टेबल होगा कि इसके अंदर फिर ऊपर नीचे हो सकता है। इससे सामने वाले को ये पता चलता है कि ये आदमी नेगोशिएशन के लिए ओपन है, इससे हम नेगोशिएट कर सकते हैं। अगर दो कदम हम आगे आएंगे तो दो कदम वो भी आगे आएगा और हम कहीं पर बीच में मीट कर सकते हैं। तो इसके लिए ये सवाल भी काफ़ी ज़्यादा एक ट्रिकी सवाल बन जाता है। और आखिरी सवाल ये पूछा जा सकता है कि where do you see yourself in five years. काफ़ी ज़्यादा कॉमन सवाल है, लेकिन इससे वो लोग ये जानना चाहते हैं कि आपका कहीं जल्दी से इस कंपनी को स्विच करके आगे बढ़ने का प्लान तो नहीं है कि आप इस कंपनी में खाली एक्सपीरियंस के लिए आए हैं, बस एक आध साल काम करके निकल जाएंगे और फिर बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ देखेंगे, तो ऐसा तो कहीं आपके साथ नहीं है ना। तो आपको उनको जताना पड़ेगा कि कैसे मैं इसी कंपनी में रह करके अगले पाँच साल में ग्रो करना चाहता हूँ एज अ पर्सन, अपने एक्सपीरियंस को बढ़ाना चाहता हूँ और साथ ही साथ अपने स्किल्स को बढ़ाना चाहता हूँ। तो वो जवाब अगर आप देंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आपके चांसेस जो हैं वो सिलेक्ट होने के बढ़ जाएंगे। तो दोस्तों ये सारे सवाल जो है वो एक Call Center के interview के दौरान पूछे जा सकते हैं। तो I hope दोस्तों ये video आपको काम की लगी होगी, पसंद आई होगी। तो दोस्तों अगर video पसंद आई है तो video को लाइक ज़रूर कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर भी ज़रूर कर दीजिए।